नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गजेंद्र और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गला कैसे बनाया जाता है। गला बनाने के लिए हम अक्सर बुकरम का यूज करते हैं, पेस्टिंग का यूज करते हैं, लेकिन आज की वीडियो में ना मैं बुकरम का यूज करूंगा ना मैं पेस्टिंग का यूज करूंगा। आपको सिर्फ कपड़े पे गला बनाना बताऊंगा, लेकिन आपको ये वीडियो पूरा देखना है। आपको एक एक चीज मैं बारीकी से बताऊंगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा गला किस तरीके से बन रहा है। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों समय को वेस्ट ना करते चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों ये सूट का बैक मैंने काटा हुआ है, इसी में आज मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी गला बिना बुकरम के आप कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले हम इसको डबल करेंगे इस तरीके से। अब हल्का से इसको प्रेस कर लेंगे। अब दोस्तों मैं आपको ये करीब से दिखाता हूँ कि इसमें गला हम किस तरीके से बनाएंगे। दोस्तों मैंने इसको डबल कर लिया, ये देखिएगा। अब मैं इसमें बनाऊंगा गला। जो गले की जो लंबाई है वो है सात इंच और गले की जो ब्रॉडनेस है वो है छः इंच। अब छः इंच का निशान किस तरीके से लगाना है, यहाँ से हम लगाएंगे ढाई इंच पे निशान, क्योंकि आधा इंच मार्जिन में भी जाएगा। इस तरीके से एक निशान इधर लगाएंगे और एक लगाना इसकी लंबाई के लिए। लंबाई है इसकी सात इंच गले की, तो एक निशान हम सात इंच भी इस तरीके से लगाएंगे। सात की जगह साढ़े सात पे लगाएंगे क्योंकि आधा इंच ऊपर से मार्जिन में भी जाएगा। और एक निशान ढाई इंच का हम इस तरीके से लगाएंगे और इन दोनों निशानों को आपस में मिला लेना है और इसको भी मिलाना है इस तरीके से। दोस्तों ये निशान मैंने लगा लिए हैं। अब ये निशान मैंने आधा इंच कम क्यों लगाए वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें गले की जो ब्रॉडनेस है वो है छः इंच, लेकिन हमने ढाई इंच रखा है इसको। यहाँ से ढाई इंच इसलिए रखा है क्योंकि आधा इंच इधर से मार्जिन में भी जाएगा। और लंबाई गले की सात इंच हमने साढ़े सात रखी है, वो इसलिए रखी है क्योंकि आधा इंच ऊपर से मार्जिन में जाएगा। ये देखिएगा साढ़े सात है, आधा इंच ऊपर चला जाएगा, ये बन जाएगा सात इंच। अब ये हमारा सांचा बन के तैयार हो गया है। आप इसमें किसी भी गले की शेप दे सकते हैं। अगर यदि आपको मान लो चौकोर गला की कटिंग करनी है तो सिंपल इसकी इस तरीके से कटिंग कर देनी, चौकोर गला बन जाएगा। यदि आप मान लो चाहते हो इसमें से गोल गला बनाना तो सिंपल ही इसको निशान को इस तरीके से लगाइए और इसको इस तरीके से राउंड में ले जाइए, आपका गोल गला बन जाएगा। आप स्वीट हार्ट नेक बनाना चाहते हो तो वो भी आप इसके अंदर शेप दे सकते हो। आपके मन में जो अच्छी सी आपको शेप लगती है गले की, वह शेप आप इस सांचे के अंदर दे सकते हो और गले कटिंग कर सकते हो। अब मैं आपको इसके अंदर एक गले की शेप दे के दिखाता हूँ। मैं आपको इसके अंदर स्वीट हार्ट नेक की शेप दे के दिखाता हूँ। उसके लिए सिंपल ही आपको डेढ़ इंच इस तरीके से निशान लगाना है, ये देखिए इस वाले कोने से, और इस निशान को इस कोने में मिला देना इस तरीके से। तो दोस्तों मैंने निशान लगा लिए। अब सिंपल मैं इस निशान पे कर दूंगा इसकी कटिंग।
तो दोस्तों मैंने इसके अंदर स्वीट हार्ट नेक की शेप दे ली, ये देखिएगा, मैं आपको सीधा करके दिखा देता हूँ ये। तो दोस्तों आपको इसके अंदर स्वीट हार्ट नेक की शेप नज़र आ रही होगी। अब मैं आपको बताऊँगा यह गला किस तरीके से बनेगा। गला बनाने के लिए हमको एक कपड़ा लेना है इस तरीके से, कपड़े को इस तरीके से रखना है और सूट को उल्टा रखना है इसके ऊपर इस तरीके से, ये देखिएगा इस तरीके से रखना है सिंपली। और इस कपड़े में एक छः इंच का निशान लगा लेना इस तरीके से, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। अब सिंपली इस गले को इस तरीके से रखना है, ये देखिएगा एक पार्ट इसका इस तरफ आ जाएगा और एक आ जाएगा इस तरफ, और इसको इस तरीके से जमा देना है। अब इसको जमाना किस तरीके से इस कपड़े पे, ये मैं आपको बताता हूँ मशीन पे। दोस्तों गले को कपड़े के ऊपर इस तरीके से रख देना है और एक तरफ हल्की सी silai लगा लेनी है, ये देखिएगा सिर्फ आधा इंच की दूरी पर। यह silai लगाने के बाद दोस्तों इस वाले कोने को उठाना इस तरीके से और गले में आधा इंच की मार्जिन देते हुए silai लगा देनी है, ये देखिएगा। दोस्तों जब आप ये एक इंच तक silai लगा लेते हो उसके बाद में करना क्या है, गले को बिल्कुल ढीला छोड़ देना कपड़े के ऊपर इस तरीके से, ये देखिएगा गला है ऑटोमेटिक आपकी शेप ले लेगा। ये देखिएगा आपके सामने मैंने ढीला छोड़ा हुआ है। अब इसमें आधा इंच का मार्जिन रखते हुए silai लगा देनी, देखिए किस तरीके से लगा रहा हूँ मैं silai. दोस्तों जब ऐसे कोने में पहुंच जाते हैं तो करना क्या होता है, इसको इस तरीके से रखनी होती है मशीन को और सुई ये अंदर रखनी है हमको कपड़े के। अगर बाहर रखेंगे तो हमारा गला घूम जाएगा और ख़राब हो जाएगा। सुई गले के अंदर रखनी है यानी कपड़े के अंदर, और बूट को इस तरीके से उठाना है और इसको सिंपल इस तरीके से घुमा लेना है और फिर पूरे में silai लगा देनी है। सेम आपको यहाँ पे करना है, इस तरीके से सुई अंदर होनी चाहिए सूट के और इस तरीके से घुमा देना है और silai लगा लेनी है। गला मैंने दोस्तों कपड़े पे जमा लिया है। अब सिंपल इसकी इस कपड़े के सारे सारे कटिंग कर देनी है, ये देखिएगा, और कोनों पे कट लगा लेने हैं और एक कट दोस्तों silai तक लगाने, silai से आगे नहीं लगाने, सिर्फ और सिर्फ silai तक लगाने हैं। अब इसको उल्टा कर देना इस तरीके से। अब एक से डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए इसकी कटिंग कर लेनी है, ये देखिएगा। दोस्तों मैंने कपड़े की कटिंग कर ली है। यदि आप कोई भी गला बनाते हो तो कपड़े पे गला बनाते हो, उसके बाद जब गला आप अंदर की तरफ पलटते हो तो गला अपनी शेप ऑटोमेटिक ले लेता है। उसकी शेप के अकॉर्डिंग आपको कटिंग कर देना है एक से डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए। अब मैंने इसकी कटिंग की है। अब करना क्या है दोस्तों, अब इसको इस तरीके से करना है, इसमें किनारे की silai लगा देनी है। ये मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से लगानी है। ये जो मार्जिन है दोस्तों इसको गले की तरफ करना है और किनारे पर लगानी है silai. सेम दोस्तों आप जब भी मशीन को घुमाते हो तो सुई हमेशा आपके कपड़े के अंदर होनी चाहिए और इस तरीके से घुमा देना है। अगर आपकी सुई मशीन के अंदर नहीं होगी तो आपका गला इधर उधर घूम जाएगा, टेढ़ा बन जाएगा।
silai हमने लगा ली। अब करने का इस पूरे मार्जिन को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और एक silai बिल्कुल किनारे की लगा लेनी है। तो दोस्तों देखिए गला हमारा कितना बढ़िया बन गया है बिना बुकरम के। अब सिंपली जो अंदर जो मार्जिन है उसको इस तरीके से रखना है और इस मार्जिन को इस तरीके से फोल्ड कर देना है। ये देखिएगा इस तरीके से ये इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा और इसकी तुरपाई हो जाएगी। इसमें मैं आपको कच्ची silai डाल के दिखा देता हूँ। इसको इस तरीके से रखना है और यहाँ से इसको वही गले की शेप के अकॉर्डिंग फोल्ड कर देना है। तो दोस्तों फाइनली हमारा गला बन चुका है। आपको मैं इसके अंदर से फिनिशिंग दिखाता हूँ। ये देखिएगा मैंने इसको बिल्कुल गले की शेप के अकॉर्डिंग फोल्ड कर दिया है। अब इसकी इस चारों तरफ हो जाएगी तुरपाई। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपने देखा बिना बुकरम के गला किस तरीके से बनाया जाता है। बिना बुकरम के गला बनाना बहुत ही सिंपल है। मैंने आपको बताया सूट को डबल फोल्ड कीजिए और उसके अंदर आप एक चौकोर सांचा बना लीजिए और उस सांचे के अंदर आप कोई भी डिजाइन की आकृति दे सकते हो, कोई भी शेप दे सकते हो, जो जैसा आपको गला चाहिए वैसे शेप दे सकते हो और उसी शेप के अकॉर्डिंग आप उसकी कटिंग कर सकते हो और कपड़ा रखकर उसको अंदर की तरफ पलट दीजिए, आपका गला बन जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिए। और अगर आपको कोई मुझसे नई चीज़ सीखनी है तो मुझे कमेंट कर कर बताइए, मैं आप पूरी पूरी कोशिश करूँगा उस सब्जेक्ट पर वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।